Hello friends, welcome to my YouTube channel easy है। आज मैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ nokia के wireless earphones के बारे में। इस वीडियो को देख करके आपको थोड़ा बहुत आइडिया तो लग ही जाएगा कि ये wireless earphones आपको लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। इस वीडियो को देखते रहें और मेरे चैनल को प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे आपके सपोर्ट की नीड है। तो सबसे पहले मैं इसके कुछ Features बता देता हूँ। तो इसमें सबसे एक Remote call और music control का एक बटन दिया हुआ है। इस बटन की हेल्प से आप इसमें म्यूज़िक को प्ले पॉज कर सकते हैं और साथ ही में आप इसे लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो वो गूगल प्ले नॉर्मल एंड्रॉयड में जो यूज़ होता है वो आ जाता है। और ये जो हेडसेट है ये Water resistant है और dust-proof भी है। और इसमें सबसे जो आजकल कॉमन चल रहा है आजकल वो है जो दोनों ईयर पीस को अगर आप पास में ले जाते हैं तो जो इसमें मैग्नेटिक इफ़ेक्ट्स होते हैं वो आप एक पास में रखते हैं, दोनों एक साथ अटैच हो जाएंगे और आपका जो गाना है वो वहीं पे पॉज हो जाता है और आप दोबारा उसे हटाते हैं तो रिज्यूम हो जाता है। और इसमें एक एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन है जो आपके जो बाहर की वॉइस है, जो नॉइज़ होता है उसे काफ़ी हद तक कम कर देता है। तो सीधा मैं आपको हेडफोन देख चलिए, तो आप देख सकते हैं ये है हमारा nokia का active wireless earphone जो इस तरीके की पैकेजिंग में आता है, वाइट कलर के बॉक्स में, अपने nokia के पुराने वाले ब्रांडिंग में। ये आपको जो उसकी website पे है वो अराउंड 3000 के आसपास मिलेगा, बट आप अमेज़ोन से प्राइस सकते हैं, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अभी वो 2500 के आसपास मिल रहा है, तो आप आराम से अमेज़ोन से परचेज़ कर सकते हैं। इस पर nokia की ऐसे ब्रांडिंग दी हुई है और nokia के जो हेडसेट है उनका इमेज बना हुआ है मस्त, आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से। अब एक्चुअली मैंने ये हेडफोन्स पहले यूज़ करके टेस्ट कर लिए थे, तो उसके बाद मैं आपको फिर से इसकी दोबारा पैकेजिंग करके दोबारा अनबॉक्सिंग करके दिखा रहा हूँ कि ये कैसे पैक्ड थे। और मैं अभी इसे टेस्ट कर चुका हूँ तभी मैं आपको बता पा रहा हूँ कि ये कैसे हैं, कैसी इनकी परफॉर्मेंस है। तो ये ऐसे पैक्ड थे कुछ और बढ़िया तरीके से एकदम दिखने वाले ईयर टिप्स इसके, और आप देख सकते हैं इसमें बढ़िया तरीके से बना हुआ है। इसकी क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। काफ़ी रफ टाइप है, काफ़ी और लाइट वेट है, ये काफ़ी अच्छे हैं। इस हेडफोन के साथ जो मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस रहा है वो यही रहा है कि आप इसे लंबे टाइम तक ना ही प्रेफर करें तो सही है, क्योंकि इसमें जो बेस है वो थोड़ा सा ज़्यादा ही है और ये थोड़ी सी हैवी भी हो जाती है अगर आप रनिंग के लिए यूज़ करते हैं ना, तो ये थोड़ा सा आपको नेक पे फील होगा, ये हैवी है। और बाकी तो हेडफोन काफ़ी अच्छा ही है, आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी आप देख सकते हैं इसमें एक रनिंग करते वक्त आपको ये यूज़ कर सकते हैं, इसे थोड़ा सपोर्ट मिलता है। बाकी ये यूज़फुल है। और इसमें आपको कुछ पेपर वर्क मिल जाता है, वो अभी देखते हैं क्या है इसमें। और आपको ये ईयर टिप्स मिल जाते हैं, बस बॉक्स में और कुछ भी नहीं है, टोटल इतना ही सामान है। ये देखिए इसमें मैनुअल लिखी हुई है कि इन्हें कैसे यूज़ करना है। वही एक वॉल्यूम अप डाउन का बटन है और एक कॉल के लिए आप बटन को यूज़ कर सकते हैं और सीधा गूगल प्ले के लिए भी। और ये ईयर टिप्स मिलते हैं, आप अपने ईयर के अकॉर्डिंग जो भी चाहे यूज़ कर सकते हैं। और इसमें हाँ एक चीज़ और मिलती है, मैं दिखाना भूल गया था। इसमें आप इसे चार्ज करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, यूएसबी केबल इसी के साथ मिलती है, ये यूएसबी केबल है नॉर्मल। और चार्जिंग की इसकी बात करें तो इसके वेबसाइट पे तो 8 आवर्स लिखा हुआ है, लेकिन मुझे अभी तक कभी इसमें 4 आवर्स, 3 से 4 आवर्स से ज़्यादा बैकअप मिला नहीं है। बाकी हेडफोन काफ़ी रोबस्ट टाइप है, अच्छा है, इसकी क्वालिटी अच्छी है। और इसमें आपको ये 3 वॉल्यूम अप डाउन और बटन मिल जाता है, तो अच्छी बात है कि ब्रांडिंग है और बढ़िया हेडफोन काफ़ी अच्छे दिखते हैं। और हेडफोन जो ईयर टिप्स हैं उसकी काफ़ी सॉफ्ट है, अच्छी हैं और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है इसके वायर की। और जो सपोर्ट के लिए ईयर टिप्स मिले हुए हैं इनके, ये वो भी अच्छे हैं। तो इतना ही आपको आइडिया मिल गया होगा कि आपको हेडफोन्स लेने हैं या नहीं लेने हैं। बाकी आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे नीचे कमेंट करें, मैं सबके आंसर दूंगा आपको। और thanks for watching, please support करें।